Hello my dear Pisces, let's see कि आपके मन में जो चल रहे पर्सन है, पर्सन ऑन योर माइंड, ये आपके बारे में क्या सोचते हैं, इस पर्सन की thinking, current feeling, next action आपको लेकर क्या है। देन मैं आपको यहाँ पे ये बताऊंगी कि ये पर्सन आपको किस नज़रिए से देखते हैं, आपके अंदर क्या गुड क्वालिटीज़, क्या खूबियाँ ये नोटिस करते हैं और क्या कमी देखते हैं जो आपके अंदर बदलाव चाहते हैं, तो वो भी मैं आपको बता दूंगी ताकि आप अपने आप को चेंज भी कर सकते हैं वो कमी जानकर, ठीक है, ताकि आपके पर्सन आपसे और भी प्यार करने लगे और आप दोनों का रिश्ता और भी अच्छा हो जाए। डिवाइन गाइडेंस भी देखेंगे कि आप दोनों को क्यों मिलवाया गया है और आप दोनों का फ्यूचर क्या है। देन यहाँ पे आपको ये भी पता चलेगा कि आपके जो पर्सन है वो आपके लिए फ्यूचर के लिए क्या प्लानिंग कर रहे हैं, क्या इंटेंशन है, सब मैं आपको बताऊंगी। और आपने जो इस पर्सन को लेकर सपना देखा है, क्या वो सपना पूरा होगा या नहीं होगा, ठीक है, ये सारी बातें आपको पता चलने वाली है। सबसे पहले लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए, अलाइन हो जाइए, फैमिली मेम्बर बन जाइए। personal reading के लिए कांटेक्ट कर लीजिए Gmail एंड Insta ID के थ्रू। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको Gmail एंड Insta ID का जेन्युइन लिंक मिलेगा। किसी भी टॉपिक पे आप लोग रीडिंग ले सकते हैं, दुनिया के किसी भी कोने में है तो भी आप लोग अपनी personal reading बहुत ही ईजिली, बहुत ही आराम से बुक कर सकते हैं, ठीक है। वैसे अगर आप चैनल पे जाएंगे तो आपको और भी रीडिंग्स मिलेंगे मैरिज से रिलेटेड, लव लाइफ से रिलेटेड, तो देखिएगा। और ये रीडिंग तो टाइमलेस है, ये रीडिंग आप कभी भी देख सकते हो, दस साल बाद भी देखोगे रेजोनेट करेंगे। So please God give me accurate message. ध्यान रखिएगा, male female first second third marriage वाले, L G B T Q community, सभी लोग इस रीडिंग को देखेंगे। Okay, please God give me accurate message. Zodiac sign आपका पाइसेस होना चाहिए। ओके, हम्म, अभी सबसे पहले मैं आपको ये बताने वाली हूँ कि ये जो पर्सन है इनको आप कैसे लगते हो, ठीक है, आपको पाकर क्या फील करते हैं, कुछ फील करते भी है या नहीं, क्या फीलिंग है इनकी, ठीक है। ओवरऑल फीलिंग अगर देखी जाए तो ये पर्सन अभी आपके ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस बनाए हुआ है। पहले ही आपका वैल्यू कर नहीं रहते हैं, अब देखिए कितनी ज़्यादा वैल्यू और कदर करना शुरू कर दी है। जैसे इनको ऐसा फील हो रहा है कि मैं तो अब इसके बिना नहीं रह सकता, बहुत रेस्टलेस फील कर रहे हैं। अभी आपके पर्सन बहुत ही ज़्यादा रेस्टलेस फील कर रहे हैं। आपके जो पर्सन है वो कुछ टाइम पहले आपके ऊपर गिव अप कर दिए थे, लेकिन अब ये पर्सन वापस से खुद दौड़े दौड़े आपके पास चले आ रहे हैं। आपके साथ जो भी इन्होंने एक्सपीरियंस किया है, लाइफ एक्सपीरियंस, ठीक है, जितना भी टाइम का हो, चाहे दो दिनों का या दस दिनों का या चार महीने या दस महीने या तीन साल का, ये पर्सन आपके साथ उस टाइम तक बहुत ग्रेटफुल फील किए। फिर किसी और के पास जाने की कोशिश की, ट्राई की, लेकिन हो सकता है उन लोगों के साथ भी एक्सपीरियंस किया हो, लेकिन बहुत ही बैड एंड पुअर एक्सपीरियंस रहा इस पर्सन का उन लोगों के साथ या थर्ड पार्टी के साथ। और अब आपके पर्सन जो है ये फील कर पा रहे हैं, ये जान पा रहे हैं कि आप इनके लिए कितना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो, महत्वपूर्ण हो। और ये पर्सन आपके साथ जो टाइम स्पेंड किए हैं, जो भी समय बिताए हैं, उसके वजह से ये पर्सन अभी बहुत ग्रेटफुल फील कर रहा है। तो इन शॉर्ट मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आपके पर्सन ये कहना चाहते हैं कि मैं बहुत ग्रेटफुल हूँ तुम्हारे जैसे इंसान को अपने लाइफ में पाके।
ये कहना भी, ये भी चाहते हैं कि यस हमारे बीच में बहुत सारी दूरियाँ आ चुकी हैं, बहुत सारे प्रॉब्लम्स आ चुके हैं, लेकिन मैं अभी भी तुम्हें पाके बहुत ज़्यादा ग्रेटफुल फील करता हूँ या करती हूँ। अपने जेंडर के अकॉर्डिंग कीजिएगा आप सभी लोग। आपके जो पर्सन है, इस पर्सन के अंदर आपसे मिलने का, आपसे बात करने का या रिकॉन्सिलेशन का बहुत ही ज़्यादा होप दिखाई दे रहा है। और ऐसा हो सकता है आपसे कांटेक्ट करने के लिए, आपसे बात करने के लिए ये किसी का सहारा लेंगे, किसी का हेल्प लेंगे और किसी हेल्प, किसी के हेल्प के थ्रू आपके भाई बहन, आपके सिबलिंग्स हो गए, आपके कोई दोस्त हो गए या कोई म्यूचुअल फ्रेंड हो गया, तो उससे ये पर्सन आपका मतलब हो सकता है आपसे बात करें, क्योंकि हो सकता है आपने ब्लॉक कर दिया है या फिर इनके अंदर कोई शेम है, कुछ ऐसी गलती इन्होंने कर दी है जिसकी वजह से ये डायरेक्टली बात तो नहीं कर सकते, लेकिन हाँ आपको किसी से कॉल मैसेज करवा के ये बोल सकते हैं कि उसको एक बार बोल दो, मेरा जो इन्फॉर्मेशन है वो कन्वे कर दो, बता दो, ठीक है। तो आपके जो पर्सन है किसी म्यूचुअल दोस्त का यूज़ कर सकते हैं या प्रयोग कर सकते हैं, जो भी कर सकते हैं कि ये जो पर्सन है उनसे हेल्प लेकर जो है आपकी तरफ आगे बढ़ रहा है, ओके। क्योंकि बहुत इस पर्सन को लो फील हो रहा है क्योंकि इन्होंने आपके साथ बहुत गलत किया है, इसी वजह से ये पर्सन आपके लिए सामने से स्टेप नहीं ले पा रहे हैं, डरपोक हो गए हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आपके पर्सन अभी सच में अपनी गलतियों का बहुत ज़्यादा रियलाइजेशन कर रहे हैं। अगर आपके मन में ये क्वेश्चन है, ये सवाल उठ रहा है कि क्या उसको सच में अपनी गलतियों का अफसोस है भी या नहीं, तो यहाँ पे इसका आंसर है यस, डेफिनेटली उस पर्सन को अपनी गलतियों का बहुत ही ज़्यादा अफसोस है, ठीक है। और इसके लिए पर्सन आपसे हाथ जोड़कर माफ़ी भी मांग रहे हैं। ये चीज़ है। आपके पर्सन जैसे अपने पाथ से, अपने राह से खो चुके थे और अब फिर से ये फोकस्ड होते हुए दिखाई दे रहे हैं और आपसे मिलना चाह रहे हैं, ठीक है। आपसे I need to meet you, ये कहना चाहते हैं मुझे तुमसे मिलना बहुत ज़रूरी है और बहुत ज़रूरी हो चुका है मिलना, ठीक है। ऐसे है। देन यहाँ पे आप इनको कैसे लगते हैं, तो आप का जो माइंड है वो बहुत क्लियर लगता है, आप बहुत फोकस्ड रहते हो। आपने हो सकता है बहुत फोकस्ड होकर इस पर्सन से प्यार किया, अपनी पूरी एनर्जी दी, बहुत एनर्जेटिकली आपने जो है जैसे फील किया है इस पर्सन के लिए, इस रिश्ते में खो चुके हो, ये सब बात ये पर्सन जानते हैं, ठीक है। तो आपने इस पर्सन को बहुत ज़्यादा डिपेंडेबल बना दिया है, आपने इस पर्सन को पूरी तरह कंफ्यूज कर दिया है। अब ये पर्सन जो है आपसे दूर नहीं रह पाने वाले, आप इनके जैसे बैकबोन बन गए हो, ठीक है, इमोशनली। तो अब ये पर्सन कैसे रहेंगे आपसे दूर, इसी वजह से ये पर्सन आपकी तरफ दौड़े दौड़े चले आते हुए दिखाई दे रहे हैं और बहुत एनर्जेटिकली ये पर्सन भी आपके लाइफ में आ रहे हैं। बहुत सारे डायरेक्शन इस पर्सन के लाइफ में ओपन हो चुके हैं, मतलब डिस्ट्रैक्शन ही कह सकते हैं। हो सकता है और भी लड़कियों से और भी लड़कों से इनको प्रपोजल मिल रहा है, लेकिन क्या फ़ायदा, क्यों, क्योंकि उन्होंने थर्ड पार्टी भी तो ट्राई करके देखा, कुछ भी तो नहीं हुआ। अल्टीमेटली तो वही चीज़ होगा जो आपके साथ हुआ, ठीक है।
तो इसी वजह से ये जो पर्सन है आप दोनों के बीच में जो भी डिस्ट्रैक्शन हुआ या फिर जो भी डिस्ट्रक्टिव एनर्जी रही, जो भी क्योज रहा, उसको ठीक करके, उसको अच्छा करके, जो भी कन्फ्यूजन है उसको ख़त्म करके ये पर्सन आपके साथ होना चाहते हैं, अपनी पूरी ज़िंदगी बिताना चाह रहे हैं। ठीक है, थोड़ा सा यहाँ पे क्लैरिफाई मैं करती हूँ कार्ड्स के थ्रू ये पर्सन अभी आपको लेकर क्या सोच रहे हैं, क्या फीलिंग चल रही है इस पर्सन की। ओके, बिल्कुल पॉजिटिव रहिए, लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए, एनर्जी को क्लेम कीजिए। ठीक है, इलेवन इलेवन लिखकर या फोर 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 लिखकर please God give me accurate message. देखिए आपके पर्सन बहुत हर्टेड है, मेंटल ओवरलोडेड है, आपके बारे में सोचे ही जा रहे हैं, सोचे ही जा रहे हैं, ओवर थिंकिंग वैसे ही इस पर्सन की बढ़ती चली जा रही है। उसके बाद यहाँ पे एक और इन्फॉर्मेशन देखते हैं, वो है किंग ऑफ सोर्ड्स। तो अगर इनका नेक्स्ट एक्शन अगर आप जानना चाहते हैं तो बहुत ऑनेस्ट, बहुत काइंड और बहुत ही ज़्यादा रिश्ते को लेकर डिसिप्लिन होते हुए दिखाई दे रहे हैं। इनका पूरा का पूरा फोकस जो है आपके ऊपर बढ़ते हुए दिखाई दे रहा है। फोकस जो इधर से उधर हो गया था, ठीक है, इधर उधर ट्राई करना, ये करना, वो करना, वो सब खत्म हो रहा है। अब ये पर्सन बहुत ऑनेस्ट हो रहे हैं आपको लेकर और देखते हैं क्या हो रहा है इस पर्सन के अंदर, क्या बदलाव हो रहे हैं, क्या करंट फीलिंग है। Please God give me accurate message. Two of wands, आपके पर्सन आपसे बहुत दूर चले गए थे, ठीक है, आप इनके पास थे, आप इनके करीब थे, आप इनको प्यार कर रहे थे, पर ये आपके प्यार को नहीं चाह रहे थे, इधर उधर ध्यान दे रहे थे। पर यहाँ पे अब आप दोनों के बीच में वो फिर से प्यार डेवलप होगा, फिर से वो अट्रैक्शन डेवलप होगा, फिर से वो न्यू स्पार्क डेवलप होते हुए आप दोनों के बीच में दिखाई दे रहा है। और आपके जो पर्सन है इस रिश्ते को लेकर, या कह सकते हैं आपको लेकर ही जो है, एक होता है ना कि किसी से प्यार करते हैं तो उसके लिए थोड़ा सा दया भी होनी चाहिए कि उसको कितना कैसे हर्ट कर दे उस लेवल पे। तो इस पर्सन ने हो सकता है आपको बहुत बुरे लेवल पे हर्ट किया है या बहुत बुरे तरीके से इग्नोर किया है। तो ये इग्नोरेंस को ख़त्म करने वाले हैं। अब आपको ये बहुत वैल्यू देंगे, बहुत आपके लिए काइंड और कंपैशन होते हुए दिखाई दे रहे हैं। जिस तरीके से इन्होंने आपको हर्ट किया उस तरीके से ये आपको बोलेंगे कि तुम मुझे सज़ा दो, ठीक है। तो यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आप दोनों के बीच में एक नई शुरुआत हो रही है, न्यू स्पार्क आप दोनों के बीच में डेवलप हो रहा है, न्यू अट्रैक्शन या इन्फैचुएशन या कुछ भी कह सकते हैं, वो आप दोनों के बीच में आने वाला है और ये बहुत ही जल्दी आप दोनों के बीच में डेवलप होगा। ऐसी एनर्जी मुझे यहाँ पे क्लियरली दिखाई दी। आपके पर्सन अपने सोच को चेंज कर रहे हैं और इनका सोच बदलना बहुत ज़रूरी था, क्योंकि अगर ये अपने सोच को नहीं बदलते तो रिलेशनशिप भी बदलता नहीं। तो अभी के टाइम में ये पर्सन बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग, बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं रिलेशनशिप को लेकर और अच्छा ही सोच रहे हैं। देखते हैं लव लेटर क्या है इस पर्सन का आपके लिए। I miss your sexy body, okay, और क्या है? हम्म, आपके पर्सन बहुत रोमांटिक भी फील कर रहे हैं अभी के टाइम में, इसीलिए पर्सन इस तरह के मैसेजेस आपको दे रहे हैं, love letter, I miss your sexy body, I lost special relationship. मुझे ऐसा फील हो रहा है कि मैंने बहुत स्पेशल रिलेशनशिप को खो दिया है। ये भी आपके पर्सन आपको कहना चाह रहे हैं। और क्या कहना चाहते हैं देखते हैं।
This one and this one. You are not loyal to me, I have grown lot since we separate. आपके पर्सन ये कहना चाहते हैं कि तुमसे दूर होके मैंने बहुत कुछ सीखा आगे आने वाले टाइम के लिए, आगे आने वाले रिलेशनशिप के लिए, ठीक है। आपके पर्सन ये कहना चाहते हैं कि अब मैं तुमसे सेपरेट या दूर नहीं रह सकता, मुझे जितना सीखना था मैंने सीख लिया है, ठीक है, मैं सब कुछ ठीक करने के लिए तुम्हारे पास आ रहा हूँ या आ रही हूँ। और आपके पर्सन आपको ये भी कहना चाहते हैं, इनको कहीं ना कहीं ऐसा कभी फील हो गया है कि आप लॉयल नहीं हो, ठीक है, ये भी ये पर्सन कह रहे हैं। और क्या कहना चाहते हैं, दो मैसेजेस और देखेंगे। personal reading के लिए ज़रूर कॉन्टैक्ट कीजिए मेरे Gmail और इंस्टा आईडी के थ्रू। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको Gmail एंड इंस्टा आईडी का जेन्युइन लिंक मिलेगा। किसी भी टॉपिक पे रीडिंग ले सकते हैं, दुनिया के किसी भी कोने में रीडिंग ले सकते हैं, marriage, love life, career, past life regression या हीलिंग करानी हो वो भी आप करा सकते हो, ठीक है। चैनल पे जाएंगे तो आपको और भी बहुत सारे ब्यूटीफुल रीडिंग्स मिलेंगे, मैरिज से रिलेटेड, लव लाइफ से related and zodiac sign, date of birth, name, initial according भी तो देख सकते हैं। I feel you deserve someone better than me, I still thinking about us being okay intimate. तो आपके पर्सन के साथ हो सकता है बहुत ब्यूटीफुल कनेक्शन, फिजिकल कनेक्शन, किसी भी तरह का कनेक्शन आपका रहा है, तो वो सारी चीज़ें ये अभी के टाइम में बहुत ज़्यादा इमेजिन कर रहे हैं, फील कर रहे हैं, ठीक है। और ये कहना चाहते हैं कि तुम मुझसे भी बेहतर डिजर्व करती हो, ऐसा ये कह रहे हैं या करते हो, लेकिन ये पर्सन आपको खोना नहीं चाहते, इसलिए वापस से आपकी लाइफ में आ रहे हैं। ओके, तो ये आपकी रीडिंग रही है, अपना ख्याल रखिएगा, अपने फैमिली का भी। सो बाय, टेक केयर।